हाँ जी, तो क्या हाल है आपके? मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल पे। भाई साहब, जेई का रिजल्ट आते ही बच्चे के दिमाग में कुछ क्वेश्चंस आते हैं। सर ये बता दीजिए कि मैं टेक्निकल एंट्री स्कीम, जो कि एक डायरेक्ट एसएसबी की स्कीम होती है, क्या मैं उसके लिए एलिजिबल हूं या नहीं हूं? देखो, जैसे ट्वेल्थ का रिजल्ट आएगा उसके बाद उसकी नोटिफिकेशन भी आउट हो जाएगी, तो बच्चा पहले से ही एसएसबी की तैयारी करना चाहता है, अपने आप को प्रिपेयर्ड रखना चाहता है। तो मैं सब बता देता हूं, एसएसबी के बैचेस तो अपने आते रहते हैं, आपको सब पता ही है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं एलिजिबिलिटी के लिए। देखिए ध्यान से सुनिए, अगर आपकी क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री प्लस में मैथ्स में 60% से ज्यादा स्कोर आया है एग्रीगेट टोटल, ठीक है, अगर 60% से ज्यादा स्कोर आया है तो आप एलिजिबल है, एक कंडीशन पूरी कर रहे हैं। तो एक चीज इससे और क्लियर हो गई, वो ये कि ट्वेल्थ अपीयरिंग बच्चा नहीं दे सकता है। दूसरा, जेई 2023 आपने दिया हो, पिछली बार की कट ऑफ बता रहा हूं मैं, जो आपकी सीआरएल है वो 3,50,000 गई थी, ये ऊपर नीचे हो सकती है, पिछली दो बार से 3,50,000, उससे पिछली बार 7.5 लाख, ठीक है। सीआरएल अगर आपकी है तो आपको एसएसबी कॉल लेटर आएगी। एज इसकी हमेशा पैरेलल चलती है एनडीए से, बिकॉज बैचेस भी पैरेलल होते हैं। अगर आप एनडीए 1 2023 के लिए एलिजिबल हैं तो आप टीईएस 50 जो नोटिफिकेशन जून जुलाई में आएगी उसके लिए एलिजिबल है, एंड अगेन ऐसे पैरेलल चलता रहता है। तो एनडीए के पैरेलल ही इसकी एज एलिजिबिलिटी है, सेम होता है, वही 15.5 से 18.5 साल वाला जो कॉन्सेप्ट है वही सेम होता है, ठीक है। तो ये हो गया। तो अब वही है, जिस बच्चे की रैंक आ रही है उसको कॉन्फिडेंस लग रहा है, मेरे अकॉर्डिंग जितना जल्दी हो सके वो अपनी एसएसबी की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे। बिकॉज एसएसबी में ऐसा नहीं है कि आपने हमारे साथ जैसे 21 दिन का हम कोर्स कराते हैं, जिसमें बच्चा 21 दिन तक हमारे साथ ही रहता है, उसका रहना खाने से लेके और दिन रात हमारे साथ ही है, वो दिन रात तैयारी करता है वो। तो ऐसा नहीं कि 21 दिन में ही सब कुछ हो जाता है। होता क्या है, 21 दिन में आपको पता लगता है काम कैसे करना है, फिर आपको खुद भी तो काम करना है, उसके लिए भी तो टाइम चाहिए। तो जितना जल्दी आप एसएसबी के लिए प्रिपेयर करोगे अपने आप को उतना फायदा, और एसएसबी की प्रिपरेशन कभी वेस्ट नहीं जाएगी। जिंदगी में अगर सबसे बेहतरीन अपने आप को कुछ आप दे सकते हो तो अपने आप को आप एसएसबी के लिए तैयार करो, because that experience is just amazing. जो बच्चा गया हो ना, जिसने 5 दिन बिताए हो, एक बार उससे पूछ के देखना कि वो 5 दिन क्या उसकी जिंदगी के सबसे बेहतर दिन नहीं थे, वो आपको बताएगा, ठीक है। तो चलो भाई, ये मुझे बातें आपको बतानी थी। बाकी सी यू, कोई और दिक्कत कोई और डाउट कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। जय हिंद, जय भारत।